बिग बॉस टीवी के सबसे चर्चित रियलिटी शोज में से एक है। कुछ टाइम तक तो लोग ये जानने के लिए बेहद एक्साइटेड थे कि बिग बॉस आखिर है कौन। वो जो आवाज बिग बॉस के घर में लोगों को सुनाई देती है, आखिर किसकी है। रियल लाइफ में भले ही बिग बॉस को आज तक किसी ने नहीं देखा, पर हाँ, उनकी आवाज का जादू लोगों के सिर चढ़कर बोलता है। शो को लेकर आए दिन नए खुलासे भी होते रहते हैं। वहीं अब शो के नैरेटर एक्टर विजय विक्रम सिंह ने चौंकाने वाली बात शेयर की है। एक इंटरव्यू के दौरान उन्होंने बताया कि बिग बॉस की वजह से उन्हें कई लोगों से गाली और धमकी मिल चुकी है। विक्रम का कहना है कि मैं शो का नैरेटर हूं, पर लोगों को लगता है कि मैं ही बिग बॉस हूं। पिछले दो सालों में एक पॉपुलर कंटेस्टेंट जब से शो से बाहर हुआ तो लोगों ने मुझे और मेरे परिवार को धमकाना शुरू कर दिया। लोगों को कौन समझाए कि मैं शो में सिर्फ एक आवाज हूं, कंटेस्टेंट से जुड़े फैसले मैं नहीं लेता हूं। आगे वो कहते हैं कि मैं सभी से कहना चाहता हूं कि बिग बॉस में दो आवाजें हैं, पर वो मुझ पर यकीन नहीं करते। मैं वो आवाज हूं जो दर्शकों के साथ बातचीत करती है। विक्रम का कहना है कि वो शो के दर्शकों को समय बताते हैं और शो में जो भी घटना घटित होती है उन्हें उसकी जानकारी देते हैं। कंटेस्टेंट के साथ बातचीत कोई और करता है। विक्रम बताते हैं कि दर्शकों के फेवरेट कंटेस्टेंट के बाहर होने पर मुझे ट्रोल किया जाता है, मुझे गालियां दी जाती हैं। यही नहीं, लोग मेरी फैमिली के बारे में भी बुरा भला कहते हैं। लोगों को समझना चाहिए कि कंटेस्टेंट वोट के आधार पर शो से निकाले जाते हैं, ना कि मेरे कहने पर।